परमेश्वर ने हमको चुना ताकि हम उसकी स्तुति और उसकी आराधना करें। Hallelujah, praise the Lord. देखिए, जब हम परमेश्वर में नहीं थे तो हमारी आत्मा मरी हुई थी, और हमारी आत्मा जब मरी हुई थी तो हमें कोई भी परख लेता था, हमें कोई भी समझ लेता था, हम कोई भी पाप कर बैठे थे, कोई भी हमको यूज कर जाता था, शैतान हमें आस, आसानी से आजमाइश में डाल देता था, क्योंकि हमारी आत्मा मरी हुई थी। हम शैतान के द्वारा परखे जाते थे, हमारा पड़ोसी हमें परखता था, हमारा दोस्त हमें परख लेता था आसानी से, और हम आसानी से पाप में पड़ जाते थे। लेकिन Bible क्या कहती है? जब परमेश्वर ने आपकी आत्मा को जिंदा किया, हालेलुया, जब उसने नया मन दिया, जब उसने पत्थर का हृदय निकालकर मांस का हृदय डाल दिया, यीशु का मन आप में डाला और अपनी आत्मा को उड़ेला। क्यों? ताकि हम एक आत्मिक रूप में अपने जीवन को जिएं। किसके रूप में? आत्मिक रूप में। परमेश्वर चाहता है कि हम आत्मिक रूप से उसको जानें और आत्मिक रूप से धरती पर रहते हुए अपने कार्यों को करें। हालेलुया। पहला कुरिन्थियन 2:15 वचन कहता है कि आत्मिक जन जो है वो परखा नहीं जाता है। ध्यान से, आज हम आत्मिक रूप में, आत्मिक क्षेत्र में हम कैसे जी पाते हैं, हम कैसे जिएंगे और कैसे हम उसका फायदा उठा सकते हैं, कैसे हम परमेश्वर के करीब रह सकते हैं, कैसे हम परमेश्वर को समझ सकते हैं, ये सब आत्मिक क्षेत्र में होगा, ये सब आत्मिक रूप में होगा। हम कौन हैं? मुझसे बात करिए, हम लोग कौन हैं? हम लोग आत्मा हैं। हम कौन हैं? जोर से बोलिए, हम कौन हैं? मैं आत्मा हूं। बोलिए, मैं आत्मा हूं, मेरे पास प्राण है, मैं एक शरीर में रहता हूं। हालेलुया। यानी कि आप कौन हुए? आत्मा। इसलिए परमेश्वर ने आपको जब चुना और अपना बनाया तो आपकी मरी हुई आत्मा को निकाला और जिंदा आत्मा को आपके अंदर डाला। इस चीज को समझना बहुत जरूरी है मेरी बहन। पहला कुरिन्थियों 2:15 कहता है,
आत्मिक जन सब कुछ जांचता है,
आत्मिक जन सब कुछ जांचता है,
परंतु वह आप किसी से जांचा नहीं जाता।
परंतु वो किसी दूसरे के द्वारा खुद को नहीं जांचा जाता, यानी कि वो किसी और के द्वारा जांचा नहीं जा सकता, परखा नहीं जा सकता। आप सोचिए, अगर आप आत्मिक जीवन जीते हैं तो आप दूसरे को परखेंगे, कोई आपको नहीं परखेगा। आप सोचिए कि आपकी पोजीशन कहां होगी।
आप कोई भी धंधा करें, अगर आप आत्मिक जीवन जिएंगे, अगर आप आत्मिक रूप से परमेश्वर के चरणों में रहेंगे, अपने जीवन को जिएंगे, तो आप आसानी से दूसरों को जांच सकते हैं। लोग आपको नहीं जांच सकते, लोग आपको नहीं परख सकते। इसलिए परमेश्वर ने दूसरा कुरिन्थियों पांच का सत्रह में कहा है कि मैं, यदि कोई नई सृष्टि है, यदि कोई नई सृष्टि है, यदि कोई मसीह में नई सृष्टि है, तो पुरानी बातें बीत गई और देखो नई बातें आ गई। हालेलुया। यदि, यदि आप आत्मिक जीवन जी रहे हैं, यदि आप नई सृष्टि हैं, तो पुरानी बातें चली गई हैं। कौन सी पुरानी बातें? आपकी आत्मा मरी हुई थी, वो निकाल दी गई है। आप परखे जाते थे, अब आप परखे नहीं जाते हैं। ये पुरानी बातें थी। आप आसानी से पाप में पड़ते थे, अब नहीं पड़ते। मोह माया पहले आपको इमीडिएट अटैक करता था, अब नहीं करता, क्योंकि आप आत्मिक जन हैं, क्योंकि आप आत्मिक रूप में जीवन जी रहे हैं। हालेलुया। जब आप आत्मिक रूप में जीवन जिएंगे तो शैतान आपका कुछ नहीं कर सकता है। मत्ती चार में अगर आप देखेंगे तो यीशु मसीह उपवास के बाद पवित्र आत्मा उनको रेगिस्तान लेकर गया, जंगल में लेकर गया और चालीस दिन वहां पर यीशु मसीह ने उपवास किया। वहां पर कौन आया? शैतान आया। और शैतान ने यीशु मसीह को परखना चाहा। तभी तो उसने कहा, अरे ये पत, अगर तुझे भूख लगी है, तू तो यीशु मसीह, तू तो परमेश्वर का पुत्र है, इस पत्थर को बोल कि रोटी बन जाए। वो यीशु मसीह को परखना चाह रहा था, लेकिन यीशु मसीह परखे नहीं गए, क्योंकि वो आत्मा में थे, वो आत्मिक जीवन जी रहे थे। शैतान पहाड़ पर ले गया कि देख ये सारे चीजें मेरी हैं, इस पर, इन चीजों पर सारा अधिकार मेरा है, ये पैसा, ये मान और सम्मान, ये धन संपत्ति, ये सब कुछ मैं तुझे दे दूंगा, तेरे मेरे चरणों में आकर। देखिए शैतान बहुत झूठा है। उसने ये तो बता दिया कि अगर तू ये सारा वैभव जो है, पैसा है, ये सब मेरा है, मैं तुझे दे दूंगा, लेकिन उसने ये नहीं बताया कि जिस दिन तू इसको मेरे द्वारा लेगा तू नरक में जाएगा। ये नहीं बताया उसने। जिस दिन हम शैतान के द्वारा आशीषों को ग्रहण करेंगे, नरक निश्चित है। Praise the Lord. यीशु मसीह ने क्या कहा? नहीं, पिता के सामने मुझे झुकना है। उन्होंने आत्मिक रूप में जीवन जिया, उन्होंने आत्मिक रूप में हर सवाल का जवाब दिया।
Praise the Lord. इसलिए शैतान वहां से निकल गया। हम जब आत्मिक रूप से अपने जीवन को जिएंगे, जब हम आत्मिक रूप से एक आत्मिक जन बनकर अपने जीवन को चलेंगे, इस धरती पर चलाएंगे, तो हमें कोई नहीं परख पाएगा। आमोस तीन का तीन, आमोस नबी का अध्याय और चैप्टर तीन का तीन। देखिए परमेश्वर क्या चाहता है। पढ़िए पढ़िए आमोस होशे के बाद, यस। यदि दो मनुष्य परस्पर सहमत ना हो तो क्या वे एक संग चल सकेंगे? Praise the Lord.
Praise the Lord.
कौन कह रहा है ये? परमेश्वर कह रहा है। यदि दो मनुष्य एक चीज पर सहमत नहीं हो, अगर एक जैसे ना हो, तो क्या वो चल सकेंगे?
नहीं।
आप अगर अपने पति को ना समझें, पति आपको ना समझे, तो क्या आपकी लाइफ चलेगी? नहीं चलेगी। इसलिए पिता कहता है, मेरे साथ अगर आप चलना चाहते हैं तो आपको मुझसे सहमत होना पड़ेगा। मेरे साथ अगर आप चलना चाहते हैं, परमेश्वर आपके संग चलना चाहता है, इसलिए उसने आपकी आत्मा को जिंदा किया है, इसलिए उसने आपको आत्मिक जीवन दिया है, शारीरिक जीवन नहीं दिया है,
Hallelujah. Yes, yes.
क्योंकि वो आपके संग चलना चाहता है। इसलिए परमेश्वर कहता है, अगर आप मेरे संग चलना चाहते हैं तो आपको आत्मिक रूप में मेरे साथ बर्ताव करना पड़ेगा, आपको आत्मिक रूप में जीना पड़ेगा, आपको आत्मा में समझना पड़ेगा।
Amen. Yes.
Praise the Lord. अपने पिता को समझने के लिए आपको आत्मा में जाना पड़ेगा। मान लीजिए आपका पापा आपको रोज चॉकलेट देता है, आपको मुर्गा पसंद है, रोज आपके लिए मुर्गा लेकर आता है। आप बहुत खुश हैं कि रोज मुझे चॉकलेट देता मेरा पापा, वाह, मुझे मुर्गा देता है, कितना अच्छा लगता है, हालेलुया, मेरा पापा मुझे कितना प्यार करता है। लेकिन जिस दिन आपको पता लग जाए कि आपको मुर्गा देने के लिए, आपको चॉकलेट देने के लिए आपका पापा रोज अपना खून बेचता है, प्रेज़ the Lord, आप क्या महसूस करेंगे? आपकी आत्मा में क्या महसूस करेंगे? आप उस पिता को जानेंगे जो आपसे कितना प्रेम करता है कि आपको उसका पैसा नहीं है, लेकिन आपको चॉकलेट देने के लिए, आपकी इच्छा को पूरा करने के लिए वो पहले अपना लहू भेजता है, फिर वो आपकी इच्छा को पूरा करता है। हालेलुया।
Praise the Lord. आप सोचिए, उस दिन जब आपकी आत्मा रोएगी, उस दिन आप कहेंगे कि नहीं, मैंने कैसा पिता पाया है।
Yes, amen.
Hallelujah. कितना अच्छा पिता पाया जो मुझसे इतना प्रेम करता है कि उसने अपना लहू बहाकर मुझे आजाद किया, उसने अपना लहू बहाकर मुझे शुद्ध किया, वो अपना लहू बहाकर मुझे रोटी देता है। Praise the Lord. उसने यही नहीं कहा कि जब भी तुम याद करो, तुम जब भी तुम्हें मुझे याद करना है तुम्हें लहू बहाना पड़ेगा। नहीं, उसने कहा लहू मैं बहा चुका हूं, बलिदान मैं दे चुका हूं, तुझे सिर्फ इस रोटी को खाना है और मुझे याद करना है। Hallelujah, Praise the Lord.
Hallelujah.
कितना प्यारा पिता है, कितना प्रभु हमारा महान है। वो ये नहीं कहता कि अपना ल-, जिस दिन मुझे याद करोगे अपना लहू बहाना पड़ेगा, नहीं। हालेलुया। इसलिए परमेश्वर चाहता है Bible के द्वारा कि हम आत्मिक जीवन को समझें, आत्मिक जो सामर्थ हमारे अंदर है उसको जानें। हम शारीरिक जीवन जी रहे हैं, हमारे पास जिंदा आत्मा है, लेकिन हम शरीर का जीवन जी रहे हैं, हम आत्मिक जीवन नहीं जी रहे। और वो सुख जो आत्मा का है हम पा नहीं, पा नहीं पा रहे हैं, नहीं ले रहे हम। Praise the Lord. यीशु मसीह ने हमेशा आत्मा में बात की है। यीशु मसीह ने आत्मिक जीवन इस धरती पर रहते हुए जिया है और अपने चेलों को समझाने की कोशिश की है। इसलिए दृष्टांतों में बात की है यीशु मसीह ने, आत्मिक रूप में बात की है। मत्ती नौ दो और दो, दो से छह के बीच में देखिए, यहां पर एक लकवे का मरीज आता है, उसका विश्वास देखिए। प्रेज़ द लॉर्ड।
परंतु
हाँ पढ़िए,
दो
नौ का दो से छह।
और देखो, कई लोग लकवा के एक रोगी को खाट पर रखकर
और देखो उसके पास लाए। कई लोग एक लकवे के रोगी को खाट पर रखकर उसके पास लाए।
उस यीशु ने उनका विश्वास देखकर उस लकवे के रोगी से कहा, हे पुत्र ढाढ़स बाँध, तेरे पाप क्षमा हुए।
हाँ हाँ, आमीन, हालेलुया। क्या कहा यीशु मसीह ने? क्या किया? देखकर, यीशु मसीह ने देखा। किसको देखा? वो जो लकवे का मरीज आया था, सब लोग जो कि शरीर के रूप में जी रहे थे वो लकवे के मरीज को देख रहे थे। यीशु मसीह जो आत्मिक जीवन जी रहा था वो किसे देख रहा था? उस लकवे के अंदर के पाप को। हेलो, आत्मिक जीवन आप जब जिएंगे मेरे भाई, तो आप, आपकी सोच ही अलग होगी। यीशु मसीह उस लकवे के अंदर पाप को देख रहे थे, कहां से बीमारी आई है। सारे फारिसीज वहां पर थे, ये घर पतरस का था, सब लोग यीशु मसीह का उपदेश सुन रहे थे। आगे बढ़िए।
इस पर कई शास्त्रियों ने सोचा, यह तो परमेश्वर की निंदा करता है।
नहीं, नहीं, देखो तीसरा, तीसरा पढ़ो। और देखो कई शास्त्रियों ने सोचा कि ये तो परमेश्वर की निंदा करता है। अरे परमेश्वर पाप को माफ कर सकता है, आपको पता ही नहीं। इसीलिए तो परमेश्वर चाहता है कि आप जब आत्मिक जीवन जिएंगे तब आपको पता लगेगा कि इस धरती पर परमेश्वर ने आपको, आपके लिए कितना सामर्थ्य रखा हुआ है कि आप उसको यूज करें। हमें पता ही नहीं है। फारिसी क्या कहते हैं? अरे ये तो पाप कर रहा है, ये तो परमेश्वर की निंदा कर रहा है। चौथा,
यीशु ने उनके मन की बातें जानकर कहा, तुम लोग अपने अपने मन में बुरा विचार क्यों कर रहे हो?
हाँ,
सहज क्या है, यह कहना तेरे पाप क्षमा हुए, या यह कहना उठ और चल फिर।
प्रेज़ द लॉर्ड। फारसियों यीशु मसीह ने कैसे जाना, कैसे जाना उनकी बात? महात्मा में। Praise the Lord. शैतान कहीं भी अगर आपके खिलाफ षड्यंत्र रच रहा है मेरी बहन, और अगर आप आत्मिक जीवन जी रही हैं, आप जान जाएंगी, आप जान जाएंगी। फारसियों ने क्या कहा? यीशु मसीह ने मन में जान लिया, क्योंकि आत्मिक रूप परखा नहीं जाता, शारीरिक जो मनुष्य है वो परखा जाता है। इसलिए यीशु मसीह ने ध्यान दिया, उस, उसको कहा, क्या सहज है ये कहना कि तू अपना बोरिया बिस्तरा उठा, या ये कहना कि तेरे पाप क्षमा हुए? क्योंकि बीमारी कहां से आई है? पाप की वजह से। अगर मुझे पाप क्षमा करने का अधिकार है तो कोई भी बीमारी ठीक होगी। हेलो, आप आत्मिक रूप को, आत्मिक जन को, आत्मिक सामर्थ्य को समझिए मेरी बहन। ये थोड़ा बड़ा विषय है, मैं मानता हूं, इसको गहराई से समझना जरूरी है, लेकिन कभी ना कभी तो उठाना पड़ेगा मुझे।
हालेलुया।
Praise the Lord. कई लोग, आप लोग ऐसे हैं जो नए हैं, जो नहीं समझ पा रहे हैं, उसके लिए मैं क्षमा चाहता हूं, लेकिन प्लीज आप इसको समझने की कोशिश करिए। और आपको नहीं समझ में आ रहा है, हमारे लीडर्स हैं, उनको आप पूछ सकते हैं। लेकिन ये संदेश, ये विषय उठाना, ये विष-, इस विषय को समझना हम मसीहों के लिए बहुत जरूरी है। हम मसीह बन गए, लेकिन हम आत-, आत्मिक जीवन में, आ-, आत्मिक, आत्मिक तौर पर, आत्मिक क्षेत्र में, आत्मिक सामर्थ्य के साथ हम नहीं जी रहे हैं। हमारा जीवन वैसा ही है जो पहले था।
Praise the Lord. पहला कुरिन्थियों दो का चौदह। आप आत्मिक रूप में सामने वाले को समझ सकते हैं। और सोचिए, अगर आत्मिक रूप में आप समझ सकते हैं तो क्या कोई आपको बहका सकता है? कोई आपको आजमाइश में डाल सकता है?
नहीं।
कोई अपनी बातों से वरगला सकता है? आप क्यों हानि उठाते हैं जब सामने वाला आपको बेवकूफ बना के चला जाता है? क्यों? क्योंकि सामने वाले आपने आपको परखा है, आपको परीक्षा में डाला है। क्यों? क्योंकि आप आत्मिक जीवन नहीं जी रहे हैं। आप यीशु में होते हुए भी आत्मिक जीवन नहीं जी रहे हैं। आप शरीर के रूप में जी रहे हैं। आत्मा आपकी जिंदा है, पवित्र आत्मा आपके साथ है, लेकिन आप उसको यूज ही नहीं कर रहे हैं।
Yes.
आप सिर्फ यीशु मसीह के चंगाई को देखने के लिए आ रहे हैं कि वो अंधों को आंखें देता है, बहरों को कान देता है। वो तो देता है, मुर्दों को भी जिंदा करता है, हर दुख से वो निजात दिलाता है।
Yes, yes.
आप सोचिए, अगर आत्मिक रूप में आप उसको समझ लेंगे, अगर वो, तो वो शक्ति जो यीशु की है वो आप में भी होगी। आप भी किसी की, किसी को चंगाई दे सकते हैं, आप भी किसी के लिए चंगाई के लिए प्रार्थना कर सकते हैं। तो आपको क्या चाहिए? सिर्फ चंगाई चाहिए या चंगाई देने वाला सामर्थ्य भी चाहिए? Praise the Lord. Hello, बोलिए बेटा,
परंतु शारीरिक मनुष्य परमेश्वर के आत्मा की बातें ग्रहण नहीं करता,
एक मिनट। परंतु शारीरिक मनुष्य परमेश्वर की आत्मा की बातों को ग्रहण नहीं करता है।
क्योंकि वे उसकी दृष्टि में मूर्खता की बातें हैं,
आमीन। क्योंकि वे उसकी दृष्टि में मूर्खता की बातें हैं।
और न वह
एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट। अब फारसियों के लिए यह बात मूर्खता की है कि एक आदमी बोल रहा है पाप क्षमा हुए, कैसे कर सकता है? प्रेज द लॉर्ड। कैसे कर सकता है? वो विश्वास ही नहीं कर रहे हैं। Praise the Lord.
Praise the Lord.
यीशु मसीह बादलों पे आएगा, लोग विश्वास ही नहीं कर रहे हैं। हम यीशु मसीह में आए, हम पवित्र हो चुके हैं, हमारी आत्मा जिंदा है, हमें नया मन दिया है। अगर आप विश्वास नहीं करेंगे मेरी बहन, तो वो क्रिया आपके जीवन में खत्म हो जाएगी। आपका विश्वास करना है। इस कुर्सी पर कैसे बैठे हैं आप? कैसे बैठे हैं? विश्वास के साथ। क्या आपने बैठने से पहले इसको हिलाया था? नो। कुर्सी पड़ी है, मैं बैठूंगा, मैं गई, बैठ गई। क्योंकि कुर्सी में बैठते हैं और गिरते नहीं है। हालेलुया। आपका विश्वास है जो आपको स्थिर करता है।
इसलिए जो शारीरिक मनुष्य है परमेश्वर की आत्मा की बातों को ग्रहण नहीं करता, क्योंकि वे उसकी दृष्टि में मूर्खता की बातें हैं और ना वो उन्हें जान सकता है, क्योंकि उनकी जांच आत्मिक रीति से होती है। जो शारीरिक मनुष्य है वो उन बातों को नहीं जान सकता है, क्योंकि उसकी आत्मा मरी हुई है।
Yes, yes.
हेलो, हम परमेश्वर की बातों को जान सक रहे हैं क्योंकि हमारी आत्मा जिंदा है।
Yes, धन्यवाद प्रभु।
आप नहीं जान रहे हैं कि परमेश्वर ने आपको कितना बड़ा आशीष दिया है।
Yes, Lord.
ये जो हमारे भाई हमारी बहन जो घूम रहे हैं बाहर, वो नहीं जान रहे हैं। उनके लिए सुबह संडे उठ के आना बेवकूफी है, चालीस दिन का उपवास करना बेवकूफी है, यीशु के लिए डंडे खाना, सताव सहना बेवकूफी है कि क्या हो रहा है ये तुम लोग क्यों कर रहे हो। Praise the Lord. उनके लिए बेवकूफी है। लोग पागल कहते हैं मुझे, पागल कहते हैं लोग, मेरे घर वाले पागल कहते हैं मुझे, क्योंकि मैं गरीबों की सेवा कर रहा हूं, मैं प्रभु का सुसमाचार सुना रहा हूं। क्या मैं गलत कर रहा हूं? Praise the Lord. लेकिन जो शारीरिक मनुष्य है उसके लिए सारी बातें मूर्खतापूर्ण है। किसी की सेवा करना, किस पर दया करना, दुश्मनों को माफ करना, कोई एक गाल पे थप्पड़ मारे दूसरा गाल आगे करना, ये संसार के लिए मूर्खतापूर्ण है, मूर्खता है ये। लेकिन हमारे लिए परमेश्वर का आशीष है।
Yes.
जितना आप परमेश्वर के लिए उसका सताव को सहन करेंगे मेरी बहन, उसका सामर्थ आपके जीवन में बढ़ता जाएगा,
Yes, yes.
बढ़ता जाएगा, उतने ही आप प्रभु के करीब आते जाएंगे।
धन्यवाद प्रभु।
हालेलुया।
हालेलुया।
इसलिए आत्मिक जीवन जीना हमारे लिए, आप देखिए स्वर्ग में जाएंगे तो आपको आत्मिक जीवन ही जीना है। और आप समझते हैं आत्मिक जीवन जीना बहुत मुश्किल है। नहीं, कोई मुश्किल नहीं है। Praise the Lord.
Praise the Lord.
इसलिए प्रभु कहता है कोलोसियन तीन का दो कि पृथ्वी की बातों में मन मत लगाओ, स्वर्ग की बातों में मन लगाओ। अगर तुम्हें अपने आत्मिक जीवन में स्थिर रहना है, अगर तुम्हें आत्मिक मन के अनुसार चलना है, तो पृथ्वी की बातों पर मन मत लगाओ, क्योंकि वो उनकी कोई वैल्यू नहीं है।
स्वर्ग की बातों पर मन लगाओ। जो स्वर्गीय बातें हैं, जो स्वर्गीय फल हैं, जो स्वर्गीय आशीषें हैं, उन बातों पर मन लगाओ जो सदा हमारे साथ रहने वाली हैं।
Yes.
यहां का सुख हमेशा नहीं रहने वाला है। आज आपके पास दस लाख है, कल हो जाएंगे एक लाख। Praise the Lord.
Praise the Lord.
लेकिन शारीरिक सुख घटता जाता है, लेकिन आत्मिक सुख बढ़ता जाता है।
Amen.
Praise the Lord.
Praise the Lord.
इसीलिए मत्ती छह का छह का इकतीस से तैंतीस के बीच में प्रभु ने बार बार कहा है, ये जो जमीन की चीजें हैं, तुम क्या खाओगे, तुम क्या पहनोगे, तुम कहां रहोगे, इसकी चिंता मत करो, मत करो।
Yes, yes.
यीशु साफ साफ कहता है, मेरे राज्य की खोज करो, स्वर्गीय चीजों पर ध्यान दो, आत्मिक रूप में अपने जीवन को चलाओ, आत्मा में परमेश्वर की आत्मा के साथ चलो, तो ये सारी चीजें तुम्हारे पीछे पीछे आएंगी।
Yes. Yes.
सारी चीजें। तुम क्या खाते हो, तुम क्या पहनते हो, तुम कहां रहते हो, इसीलिए मेहनत करते हो ना, इसीलिए दुख उठाते हो, धंधा इसीलिए चलाते हो, नौकरी इसीलिए करते हो, लोगों की बात इसीलिए सहते हो कि दो वक्त की रोटी मिल जाए, कपड़ा मिल जाए, खाना मिल जाए, रहने का घर मिल जाए। लेकिन प्रभु क्या कहता है? तुम हाँ हाँ,
इसलिए तुम चिंता करके यह न कहना कि हम क्या खाएंगे, क्या पिएंगे या क्या पहनेंगे, क्योंकि अन्य जाति इन सब वस्तुओं की खोज में रहते हैं।
क्योंकि अन्य जाति जो आत्मिक जीवन नहीं जी रहे हैं, जिनकी आत्मा मरी हुई है, जो शारीरिक जीवन जी रहे हैं, जो सिर्फ शारीरिक सुख चाहते हैं, वो इसी की खोज में रहते हैं।
पर तुम्हारा स्वर्गीय पिता जानता है कि तुम्हें इन सब वस्तुओं की आवश्यकता है।
हाँ जी,
इसलिए पहले तुम परमेश्वर के राज्य और उसके धर्म की खोज करो, तो ये सब वस्तुएं भी तुम्हें मिल जाएगी।
हालेलुया।
हालेलुया।
स्वर्गीय राज्य, उसकी धार्मिकता, उसकी आत्मा के द्वारा, पवित्रता के साथ, वचनों के साथ, यीशु के द्वारा हम जब जीवन बिताएंगे, अपने आत्मिक जीवन के साथ चलेंगे, मेरे भाई मैं आपको सच कहता हूं कि सारी चीजें आपके पीछे पीछे आएंगी, पीछे पीछे।
Hallelujah. Hallelujah.
यहां पर कई ऐसे मेरे अगुवे हैं जो महसूस करते हैं, जो भोग रहे हैं ऐसी लाइफ।
आमीन, आमीन।
मैं भी ऐसी लाइफ भोग रहा हूं और मेरे अगुवे भी भोग रहे हैं।
Yes, yes. हालेलुया।
कई हैं भाई ऐसे बच्चे हैं मेरे, भोग रहे हैं आनंद के साथ,
धन्यवाद प्रभु।
क्योंकि आप दुनिया की परवाह करेंगे तो आप कुछ नहीं कर पाएंगे। आत्मिक जीवन जिएंगे, ये सारी चीजें आपके पीछे पीछे आएंगी। सारी चीजें, खाना पीना, इसकी कोई वैल्यू नहीं है। अरे जब हमें उसने आत्मा को जिंदा किया तो ये खाना पीना उसके लिए क्या चीज है? वो तो लगाकर उसने दे दिया है हजारों साल पहले। अच्छे अच्छे फल, सब्जियां, पानी, हर चीज वो दे चुका है। हम उसी के पीछे लगे हुए हैं। अरे वो तो हमारी है। इसलिए वो कहता है स्वर्गीय चीज में ध्यान लगाओ। ध्यान से समझिए बहन, स्वर्गीय चीजों पर ध्यान लगाओ। जिस दिन तुम स्वर्गीय चीजों पर ध्यान लगाओगे, ये परमेश्वर का आशीष बहेगा। हालेलुया। और यही बात वो अपने चेलों को सिखाना चाहता था। Praise the Lord. मत्ती सोलह पांच से बारह पढ़िए बेटा। और चेले पार जाते समय रोटी लेना भूल गए। आगे यीशु ने उनसे कहा, देखो फारसियों और सदूकियों के खमीर से चौकस रहो। आगे
वे आपस में विचार करने लगे,
वे आपस में विचार करने लगे, हम रोटी नहीं लाए।
हम रोटी नहीं लाए, इसलिए वह ऐसा कहता है।
यह जानकर यीशु ने उनसे कहा,
हे अल्पविश्वासु, अल्पविश्वासियों, तुम आपस में क्यों विचार करते हो
हे अल्पविश्वासियों, तुम आपस में क्यों विचार करते हो
कि हमारे पास रोटी नहीं है?
कि हमारे पास रोटी नहीं है?
क्या तुम अब तक नहीं समझे?
क्या तुम अब तक नहीं समझे?
क्या तुम्हें उन पांच हजार की पांच हजार की रो, पांच रोटियां स्मरण नहीं?
हालेलुया। क्या तुम्हें याद नहीं वो पांच हजार रोटियां जब मैंने खिलाई थी तो कितने टोकरे उठाए थे, और चार हजार रोटी खिलाई थी तो मैंने कितने टोकरे तुम्हें दिए थे? क्या तुम्हें याद नहीं है? Praise the Lord. चेले जो कि आत्मिक जीवन नहीं जी रहे थे, यीशु मसीह यहां पर कहते हैं कि फारसियों और सदूकियों की शिक्षा से सावधान रहो, लेकिन वो समझते हैं रोटी की बात कर रहा है। अरे अभी यीशु मसीह ने पांच रोटियों से तकरीबन दस हजार लोगों को रोटियां खिलाई, सात रोटियों से तकरीबन चार हजार लोगों को रोटियां खिलाई, और उसके बाद भी बारह टोकरे भर कर रह गए, सात टोकरे भर कर रह गए। लेकिन क्योंकि जो चेले थे वो शारीरिक रूप में जी रहे थे, वो समझ नहीं रहे थे यीशु मसीह को।
बहुत बाद में यीशु मसीह को समझे लोग, उनके चेले भी। यीशु मसीह इसीलिए उनको समझाने के लिए आत्मिक बोली बोलते थे ताकि वो समझें। Praise the Lord. हम जब तक शरीर में रहेंगे मेरे भाई, हम यीशु मसीह को नहीं जान पाएंगे। हम जब तक शारीरिक रूप में जिएंगे, मेरा ये, मेरा वो, मेरा ये, बस हम नहीं कर पाएंगे। हम यीशु मसीह को नहीं समझ पाएंगे। और जब हम यीशु मसीह को नहीं समझ पाएंगे तो हम यीशु मसीह के साथ चल नहीं पाएंगे। उसने क्या कहा है? अगर तुम मुझसे दो आदमी अगर एक ही बात से सहमत हो तो भी चल सकते हैं ना। हालेलुया। परमेश्वर आदम के संग कब चल चलते थे? जब उसकी आत्मा उनके साथ थी। जैसे पाप आया परमेश्वर अलग हो गया। Praise the Lord. हमारी आत्मा को परमेश्वर ने जिंदा किया है, पवित्र किया है, और वो चाहता है कि हम उसके साथ चलें। लेकिन वो आत्मा में बात करता है। हमें आत्मिक रूप से समझना है। हमें धरती की बातों पर ध्यान नहीं देना है, हमें धरती की चीजों को की तरफ नहीं देखना है, हमें स्वर्गीय स्थान की तरफ ध्यान देना है। स्वर्गीय चीजों पर अपनी नजर गाड़नी है, तब हम उसके योग्य होंगे। तब वो हमसे बात करेगा, तब हमें आज्ञा देगा, तब वो हमें अपनी योजना बताएगा, तब वो हमारे साथ चलेगा, तब वो हमारे संग चलेगा और हम उसके द्वारा बड़े-बड़े काम होंगे। ये हिंदुस्तान पूरा यीशु मसीह को जानेगा। हम फिजूल की चिंता करते हैं, हम क्या खाएंगे क्या पहनेंगे। नहीं बहन, प्लीज, मेरा प्रभु बहुत महान है, उसकी इस आज्ञा पर ध्यान दो, वो आपको मरने नहीं देगा। मैं आपको सच कह रहा हूं, मैं आपको सच कह रहा हूं, वो आपको मरने नहीं देगा। आप नहीं जानते। हालेलुया, वो कितना महान है। Praise the Lord, hallelujah. लेकिन चेले उसको नहीं समझ पा रहे थे। मत्ती 16, 22 और 23, चेलों को समझाने के लिए वो बात करता था, लेकिन चेले उसको समझ नहीं पा रहे थे। पानी पी ले, पानी पी ले।
इस पर पतरस उसे अलग ले जाकर झिड़कने लगा।
हाँ, इस पर पतरस किसको ले जाकर?
यीशु मसीह।
यीशु मसीह को एक तरफ ले क्या करने लगा? सोचिए, झिड़कने लगा। उसको गुरु नहीं मानते थे ये लोग, झिड़कने लगा। वो प्रभु है, क्योंकि वो शारीरिक जीवन जी आ गए थे छोड़कर, अपने घर को छोड़ दिया, अपने व्यवसाय को छोड़ दिया, सबको छोड़ दिया, लेकिन शारीरिक जीवन जी रहे हैं, <coughs> आत्मा में नहीं जी रहे। Praise the Lord. आगे
हे प्रभु, परमेश्वर न करे तेरे साथ ऐसा कभी न होगा।
यीशु मसीह ने कहा कि अब वक्त आ गया है कि मैं क्रूस पर चढ़ाया जाऊंगा और तीन दिन के बाद मारा जाऊंगा। हालेलुया। तो पतरस झिड़कने लगा कि हे प्रभु, तेरे साथ ऐसा ना हो कि तू मारा जाए, मैं नहीं चाहता कि तू मारा जाए। Praise the Lord. ये कौन है? संसार की भाषा। हालेलुया। परमेश्वर ने हमें चुना है कि हम उसके लिए समर्पित हो जाएं। उसका राज्य बढ़ाने के लिए पौलुस मर गया, उसने कोड़े खाए। Praise the Lord. उसकी इच्छा पूरी हो। वही पतरस यहां पर जब यीशु मसीह पूछते हैं कि तुम लोग क्या समझते हो कि मैं कौन हूं, वही पतरस बोलता है मत्ती सोलह पंद्रह में कि तू परमेश्वर का पुत्र मसीहा है। हालेलुया। और वही पतरस यहां कह रहा है कि यीशु तू क्या बातें करता है, ऐसी बातें मत कर। झिड़कने लगा उसे कि तुझ पर कभी ऐसा दिन नहीं आए। हे प्रभु, हाँ, बाईसवां,
उसने उसने इस पर पतरस उसे अलग ले जाकर झिड़कने लगा, हे प्रभु, परमेश्वर न करे तेरे साथ ऐसा कभी न होगा।
हाँ आगे,
उसने मुड़कर पतरस से कहा, हे शैतान, मेरे सामने से दूर हो।
प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया। यीशु मसीह कहां थे? आत्मिक। यीशु मसीह आत्मिक रूप में उससे बात कर रहे थे, लेकिन वो शारीरिक रूप में समझने की कोशिश कर रहा था। क्या देखा यीशु मसीह ने उसमें? शैतान। वो पतरस को नहीं बोल रहे थे, पतरस के जो अंदर शैतान था वो उसको बोल रहे थे। इसलिए आत्मिक जन जो है उसको कोई नहीं परख सकता, लेकिन आत्मिक जन सबको परख सकता है। हालेलुया। मेरी बहन, अगर आत्मा में जीवन जिएंगी ना आप, तो शैतान आपको छू नहीं सकता। आप इमीडिएट जान जाएंगे क्या हो रहा है। हालेलुया। और मैं बताऊंगा कि उस जीवन को कैसे जीना है आपको, आप कैसे जी सकते हैं। तो यीशु मसीह ने क्या कहा?
हे शैतान, मेरे सामने से दूर हो, तू मेरे लिए ठोकर का कारण है, क्योंकि तू परमेश्वर की बातों पर नहीं परंतु मनुष्य की बातों पर मन लगाता है।
Praise the Lord. तू परमेश्वर की बातों पर नहीं, लेकिन मनुष्य की बातों पर मन लगाता।
मान लीजिए कल आपको पता लग जाए कि यीशु आने वाला है, आपको पता लग जाए सुबह दोपहर को 12 बजे यीशु मसीह बादलों पे सवार होकर आने वाला है। आपने अपनी माँ से कहा, भाई से कहा, सबसे कहा, और भाई ने कहा अरे पागल हो गया है, ये बंगला तेरे लिए खरीदा है, अरे कार तेरे लिए बुक कराई है, अच्छी लड़की तेरे लिए बुक कराई, तो क्या कर रहा है? यहां रहे आनंद के संग, हमारे पास सब कुछ है, अभी तो वो दिन आया जब हमें पैसे मिले। आप क्या कहेंगे? अरे हट मां, मैं उस दिन की राह देख रहा था, मुझे स्वर्ग में जाना है यीशु मसीह के पास। या घसीटने वाले तो बहुत होंगे आपको। नोहा ने जब नाव बनाई थी, 120 साल तक नोहा प्रचार करता रहा था, लेकिन नोहा को अंदर रखने के बाद परमेश्वर ने बाहर से दरवाजा बंद कर दिया। क्यों बंद कर दिया बाहर से दरवाजा? क्योंकि जब बरसात होगी, जब आएगा पूरा बयाल होगा, जल प्रलय होगी, लोग आएंगे। और कहीं नोहा का मन उन लोगों में ना चाहे कि अरे अच्छा यार मेरा दोस्त था यार, अरे मेरी बहन थी, अरे मेरा भाई था, कितने सालों से मैं जानता हूं। परमेश्वर ने दरवाजा बंद कर दिया। मेरे भाई, जिस दिन यीशु दिख गया आपको बादलों पर, समर्पित कर दीजिएगा अपने आप को।
Yes, Prabhu ji,
शैतान उस समय भी हो सकता है कि आपको मोह माया के चक्कर में फांसे। आप जा रहे हैं और आपकी मां नीचे है, आपका भाई नीचे है, आपकी बहन नीचे है, आप और उस तरफ ही देखेंगे जिस तरीके से लूत की बीवी ने देखा था। Praise the Lord. आप उसे देखिए, हमें बादलों पर सवार आए यीशु का ही देखना है। अगर मेरे भाई, मेरी मां, मेरी बहन, मेरी पत्नी को परमेश्वर ने चुना है तो जरूर साथ में आएंगे। हालेलुया। स्वर्गीय स्थानों पर, स्वर्गीय चीजों पर अपना ध्यान लगाइए मेरी बहन। इसलिए यीशु मसीह ने क्या कहा 24 और 25।
तब यीशु ने अपने चेलों से कहा, यदि कोई मेरे पीछे आना चाहे तो अपने आप का तो अपने आप का इनकार करे और अपना क्रूस उठाए और मेरे पीछे हो ले।
हालेलुया। यीशु मसीह ने क्या कहा कि अगर तुम मेरे पीछे आना चाहते हो तो अपना इनकार करो, <clears throat> यानी कि शारीरिक जीवन मत जियो, आत्मिक रूप से मेरे साथ चलो।
Yes, yes, yes.
ये जो शरीर है ना, वो आप में अहम लाता है, लालच लाता है। अपने को खत्म करो, अपने आप को शून्य करो।
अपने चेलों के पैर धोकर यीशु मसीह ने बताया कि आत्मिक जीवन क्या होता है। अपने आप को मारना पड़ेगा। अपना तौलिया जिससे यीशु मसीह अपना शरीर, अपना मुंह पोंछते थे, उस टॉवल से यीशु मसीह ने पैर पोंछे और क्या कहा कि तुम्हें भी ऐसा करना पड़ेगा, तुम्हें भी वो जीवन जीना पड़ेगा, तुम्हें भी आत्मिक मनुष्य बनना पड़ेगा। Praise the Lord.
Praise the Lord.
सेवा, दीनता, नम्रता। इधर आ जा, इधर आ जा, इधर आ जा बेटा। हालेलुया। सेवा, दीनता, नम्रता, यही है जो मुझे आत्मा से मिलवाता है। हालेलुया।
Hallelujah.
इससे बड़ा कोई सुख नहीं है।
Yes.
वो प्रभुओं का प्रभु, राजाओं का राजा जो धरती पर आया,
Yes.
जिसे स्वर्ग का अधिकार मिल चुका था, धरती का अधिकार मिल चुका था, लेकिन उसके बाद भी उसने अपने चेलों के पैर धोए। हालेलुया।
Hallelujah.
मेरी बहन, परमेश्वर चाहता है कि हम आत्मिक जीवन जिएं ताकि हम आत्मा में उसे समझ सकें। हम शरीर में समझने की कोशिश करते हैं। धंधा हमारा कैसा चल रहा है, हम चर्च जाते हैं, हमारा धंधा आगे बढ़ गया है, हमारी नौकरी आगे बढ़ गई है, हमारा शरीर अच्छा हो गया है। वो तो है, हम आत्मा में कितना बड़े हैं। क्या हमारे अंदर बोझ है कि मेरे पड़ोसी के पास रोटी नहीं है और मैं रोटी खा रहा हूं? क्या मेरे अंदर बोझ है? रास्ते में जो भिखारी है वो भूखा बैठा हुआ है, क्या मेरे अंदर बोझ है कि मैं किसी को पानी का गिलास पिलाऊं? हालेलुया। आपका बोझ बताता है कि आप आत्मिक रूप से जीवन जी रहे हैं या नहीं जी रहे हैं। अगर आप किसी के दुख को देखकर अपना मुंह फेर लेते हैं मेरे भाई, तो आप आत्मिक जीवन नहीं जी रहे हैं। किसी का दुख देखकर अगर आपकी आंखों में आंसू आते हैं और आपको रात को नींद नहीं आती है, आप आत्मिक जीवन जी रहे हैं, जी रहे हैं आप। कलीसिया हमें क्या बताती है? कलीसिया बताती है कि हमें परमेश्वर के संग कैसे चलना है। हमें अपनी आत्मा को सुदृढ़ करते हुए परमेश्वर के साथ चलना है।
Yes.
इसलिए वो चेलों को बता रहे थे कि अगर तुम मेरे साथ चलना चाहते हो तो तुम्हें अपना इनकार करना पड़ेगा। अपना इनकार, क्रूस क्या है? क्रूस क्या है? अपना इनकार करना। मैं नहीं, अगर आप में मैं है तो आप क्रूस नहीं उठा सकते। आपके पास अगर मैं है आप क्रूस नहीं उठा सकते। यीशु मसीह ने क्रूस पर क्या दिखाया? अगर आप क्रूस पर देखेंगे यीशु मसीह को तो क्या देखेंगे? क्रूस पर लटका हुआ एक आदमी क्या दिखाई देता है आपको? वो कह रहा है मैं कुछ भी नहीं हूं, I am nothing. वो हारा हुआ लग रहा है। जो शारीरिक रूप लोग हैं उसको हारा हुआ कहते हैं। अरे यार ये प्रभु है तुम्हारा, ये तो कुछ कर ही नहीं पाया, कुछ नहीं कर पाया अपने लिए, लहू बहाया, लोग मार रहे हैं, चुप था, कुछ नहीं किया। लेकिन जिसके पास उसकी आत्मा है उसके लिए क्रूस, क्रूस उसके लिए जीवन है।
Yes.
हालेलुया।
Hallelujah.
क्रूस उसके लिए एक, एक सामर्थ है।
Yes.
क्रूस सामर्थ है। इसलिए वो कहता है कि अगर तुम अपना इनकार करोगे तो मेरे साथ चलो। अगर तुम आत्मिक जीवन जियोगे तभी तो तुम मुझे समझ सकते हो। इसीलिए चेलों को उसने कितनी बार कहा कि मैं कब तक तुम्हारे सहता रहूंगा, तुम क्यों नहीं समझ रहे हो?
Yes, yes.
मैं थोड़े दिनों के लिए तुम्हारे साथ हूं, क्योंकि तुम उसे समझ ही नहीं रहे हो। Hallelujah, praise the Lord.
Praise the Lord.
दूसरा कुरिन्थियों पांच का सोलह, तुम समझने की कोशिश क्यों नहीं कर रहे हो? हमने यीशु म-, चेलों ने यीशु मसीह को कभी भी प्रभु का, जब तक वो रूपांतरण नहीं हुआ पहाड़ पर, उससे पहले यीशु मसीह को कभी उन्होंने प्रभु का दर्जा नहीं दिया। उसको शरीर के रूप में समझते थे। दूसरा कुरिन्थियों पांच का सोलह पढ़िए बेटा।
अतः अब, अब से हम किसी को शरीर के अनुसार न समझेंगे।
सो अब से हम किसी को शरीर के अनुसार नहीं समझेंगे।
यद्यपि हमने मसीह को भी शरीर के अनुसार जाना था,
यद्यपि हमने मसीह को भी, यीशु मसीह को भी शरीर के अनुसार जाना था।
तो भी अब से उसको ऐसा नहीं जानेंगे।
प्रेज द लॉर्ड। कैसा जीवन जी रहे थे चेले? शरीर के रूप में।
यीशु मसीह मुर्दों को जिंदा कर रहा था, अंधों को आंखें देख रहा दे रहा था, बहरों को कान दे रहा था, लेकिन वो शरीर उस चमत्कार को देख रहे थे, वो अंदर के सामर्थ्य को नहीं देख रहे थे, वो उस प्रभु को नहीं देख रहे थे, वो उस पाप को नहीं देख रहे थे जो पाप यीशु मसीह निकाल रहा था। इसीलिए जब पांच हजार लोग जमा हुए यीशु मसीह के सामने, यीशु मसीह ने क्या कहा? तुम इन्हें खाने को दो, तुम खाने को दो फिलिपियो, चलो। वो डर गया, मैं कहां से खाने को लाऊंगा, मेरे पास इतना पैसा ही नहीं है। अरे पैसा नहीं है? अरे तुझे बोलना चाहिए कि यीशु तू हमारे साथ है, तेरे पास आत्मा का सामर्थ है, तू प्रभुओं का प्रभु है, तू इनको रोटी दे।
हालेलुया।
वो चेले डर गए, हम कहां से देंगे, जंगल में बैठे हैं, इतना पैसा नहीं है। अरे पैसा, पैसे की किसको जरूरत है? जब फारसी आए यीशु मसीह के पास, जब कर देने की बात आई तो यीशु मसीह से पूछा फारसियों ने कि तू कर देता है कि नहीं देता है? यीशु मसीह ने क्या कहा? मुझे सिक्का दिखाओ। Praise the Lord. वचन बताता है कि यीशु मसीह ने पहली बार उस सिक्के को देखा। हम मसीह को पैसे की जरूरत नहीं है।
हालेलुया।
हालेलुया। यीशु मसीह का जीवन, उन्होंने कभी पैसा देखा ही नहीं, यूज तो करने की बात दूर है, लेकिन पांच रोटियों से बारह हजार लोगों को खाना खिला दिया।
आमीन आमीन।
Praise the Lord. चेले समझे ही नहीं। चेलों कहना प्रभु आप हमारे साथ हैं, आप हाथ बढ़ाइए, प्रार्थना करिए और इनको रोटी दीजिए। Praise the Lord. क्योंकि वह शारीरिक जीवन जी रहे थे, आत्मिक जीवन, क्योंकि उन्होंने यीशु मसीह को शरीर के रूप में समझा था। हमें भी यीशु मसीह को शरीर के रूप में नहीं समझा है। वो कह रहा है आपसे हम सबको, हमें सबको आत्मा के रूप में समझना है।
यस।
अगर आप अपने पति से नफरत करती हैं, अपने पति में यीशु मसीह को देखिए। अगर आप अपनी पत्नी से नफरत करते हैं, अपनी पत्नी में यीशु मसीह को देखिए। देखिए आप, आपको परमेश्वर दिखाई देगा।
आमीन।
आप यीशु मसीह को जानना चाहते हैं? अपनी पत्नी को जानने की कोशिश करिए, अपने दोस्त को जानने की कोशिश करिए, खुद को जानने की कोशिश करिए। मेरे भाई,
और प्रभु धन्यवाद।
मसीह में आप कौन हैं जानने की कोशिश करिए। यीशु मसीह के करीब पहुंचेंगे आप। यीशु मसीह में आप कौन हैं? यीशु मसीह आप में कौन है?
कभी हमने जानने की कोशिश ही नहीं की। हम यहां से जाते हैं, जो पढ़ाया जाता है उसको भी नहीं समझते, जबकि लिखना चाहिए, और जो पढ़ाया जाता है उसको जाकर हमें पूरे वीक में समझना है। जब तक हम नहीं समझेंगे कुछ नहीं पाएंगे। Hallelujah, Praise the Lord.
hallelujah.
इसीलिए गलातियन पांच का सत्रह, आपको शैतान आसानी से आत्मिक जीवन नहीं जीने देगा।
उत्पत्ति।
आप घर जाकर क्यों नहीं पढ़ पाते? आप क्यों नहीं लिख पाते? आप क्यों नहीं कॉपी लेकर आते? क्योंकि जो आत्मा है वो शारीरिक जीवन को, जो शरीर को कष्ट देती है। पढ़िए पांच का सत्रह, क्योंकि शरीर आत्मा के विरोध में लालसा करता है और ये एक दूसरे के विरोधी हैं, इसलिए कि जो तुम करना चाहते हो वो ना करने पाए। शरीर जो है वो आत्मा के विरोध में लालसा करता है, <coughs> उसको नहीं चाहिए। शरीर को सुख चाहिए, टीवी चाहिए, एंजॉयमेंट चाहिए। आत्मा को क्या चाहिए? प्रार्थना चाहिए, समर्पण चाहिए।
Yes,
Praise the Lord.
praise the Lord.
इसलिए जो शरीर है वो आत्मिक जीवन नहीं जीना चाहता है, आत्मा उसे विरोध करती है। आप Bible निकाल लीजिए, आप टीवी देखिए, आपको नींद नहीं आएगी। आप फिल्मी मैगजीन उठाइए, आपको नींद नहीं आएगी। आप पढ़िए, Bible शुरू करिए, आधा चैप्टर पढ़ेंगे आपको नींद आ जाएगी। बहुत नींद, ऐसी नींद कि बस अभी गए और सो गए। फिजूल के आपको सपने आएंगे बाहर ऐसे कि वो क्या कह रहा था, ये क्या कह रहा था, वो क्या कह रहा था। फोन आएंगे, जिसका फोन नहीं आता था उसका भी फोन आ जाएगा उस दिन। क्यों? क्योंकि शरीर आत्मा का विरोधी है। Bible कहती है, देखिए सुनिए,
क्योंकि शरीर आत्मा के विरोध में और आत्मा शरीर के विरोध में लालसा करता है, और ये एक दूसरे के विरोधी है।
प्रेज़ the Lord,
इस
ताकि तुम जो करना चाहो वो ना करो।
यस।
हालेलुया। इसलिए रोमियो आठ, रोमियो सात, अठारह और उन्नीस क्या कहता है? मैं जो करना चाहता हूं मैं नहीं कर पाता हूं, इसलिए शरीर कहता है। आप चाहते हैं अच्छा काम करना लेकिन नहीं कर पाते। आप आते हैं, आप चाहते हैं चर्च जाना है मुझे, चर्च का टाइम आता है, कोई ना कोई आपकी लड़ाई हो जाएगी मियाँ बीवी से, कुछ आप आलस हो जाएंगे, कुछ दर्द करने लगेगा, नहीं जा पाएंगे। इसलिए वो कहता है सात का अठारह, गलेश, गलेशन नहीं, ये अपना रोमियो सात का अठारह,
क्योंकि क्योंकि मैं जानता हूँ कि मुझ में अर्थात मेरे शरीर में कोई अच्छी वस्तु वास नहीं करती।
क्योंकि मैं जानता हूं मेरे शरीर में कोई अच्छी वस्तु वास नहीं करती है,
इच्छा तो मुझ में है,
इच्छा तो मुझ में है
परंतु भले काम मुझसे बन नहीं पड़ते।
परंतु भले काम मुझसे नहीं बन पड़ते। क्यों नहीं बन पड़ते?
क्योंकि शरीर नहीं चाहता है, शरीर नहीं चाहता है। आदम कैसे पैदा हुए थे? आदम आत्मा के द्वारा पैदा हुआ और हव्वा शरीर के द्वारा पैदा हुई।
Yes, yes, yes.
Hallelujah.
Hallelujah.
ध्यान से सुनिए, आदम आत्मा के द्वारा पैदा हुआ और हव्वा शरीर के द्वारा पैदा हुई। इसीलिए शैतान हव्वा के पास गया,
Yes, yes,
क्योंकि आदम के पास आत्मा थी। आदम इमीडिएट उसे परख लेता कि इसके मन में क्या है।
yes, amen.
हव्वा नहीं परख पाई। आप समझे कि नहीं?
Yes, hallelujah.
आत, आत्मा, आत्मिक मन, पहला कुरिन्थियों 2:15 जो हम पढ़ रहे हैं, आत्मिक जन किसी के द्वारा नहीं परखा जाता, लेकिन वो खुद लोगों को परखता है।
Yes,
शैतान जानता है कि आत्मा में है, ये आत्मा में जिंदगी जी रहा है, मैं इसको बेवकूफ नहीं बना सकता हूं।
amen.
जो शरीर से जन्मी है मैं उसको बेवकूफ बना सकता हूं, और वो बेवकूफ बन गई। हेलो, कल शाम को ही परमेश्वर ने यह प्रकाशन दिया।
Amen.
आमीन,
धन्यवाद।
Praise the Lord. अगर आप आत्मिक रूप में हैं, आत्मिक रूप में जीवन जी रहे हैं, शैतान आपको कुछ नहीं कर सकता, कोई काम नहीं कर सकता, आपको छू नहीं सकता, किसी के द्वारा आपको बहका नहीं सकता।
Yes, hallelujah. Yes,
आप नहीं जानते आप कौन हैं। हालेलुया।
hallelujah.
सात का अठारह, रोमियो सात का अठारह,
क्योंकि, क्योंकि मैं जानता हूँ कि मुझमें अर्थात मेरे शरीर में कोई अच्छी वस्तु वास नहीं करती।
हाँ,
इच्छा तो मैं मुझमें है, परंतु भले काम मुझसे बन नहीं पड़ते।
उन्नीसवां,
क्योंकि जिस अच्छे काम की मैं इच्छा करता हूँ वो तो नहीं करता, परंतु जिस बुराई की इच्छा नहीं करता वही किया करता हूँ।
क्योंकि जिस अच्छे काम की मैं इच्छा करता हूं वो नहीं करता हूं, लेकिन जिस बुरे काम की मैं इच्छा नहीं करता हूं वो करता हूं। क्यों? क्योंकि शैतान मुझे परखता है, क्योंकि मैं शारीरिक जीवन जी रहा हूं।
मुझे कोई भी आकर आराम से ले बेवकूफ बना सकता है। एक फोन आया, मैं अपनी बात कह रहा हूं, जब मैं बॉलीवुड में था और शराब पीता था, रोज सुबह उठता था और निर्णय करता था आज शराब नहीं पीऊंगा, लेकिन शाम तक आते आते कहीं ना कहीं जाकर बैठ जाता था। कोई दोस्त आया, उसने कहा आइए अनिल भाई चलते हैं, वाइफ बोल रही है, मना कर रही है, लड़ाई हो रही है। मैं, मैं क्या करूं, कैसे मना करूं, इतने दिनों के बाद वो मिला है मुझे, इतने दिनों के बाद वो मुझे बुला रहा है, मैं कैसे मना करूं। मैं आसानी से परखा गया। बुलाने वाला जानता है कि मैं फोन करूंगा और ये घुटनों के बल आएगा। शैतान जानता है अगर आप शारीरिक रूप में जिंदगी जी रहे हैं, शैतान आपको घुटने पे लेकर आ जाएगा, तबाह कर देगा आपको। वो जानता है कि आपकी कमजोरी क्या है। आप मना करते करते सब कुछ कर जाएंगे, नहीं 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 करते करते सब चीजें कर जाएंगे आप। क्यों? क्योंकि आप आत्मिक जीवन नहीं जी रहे हैं और आत्मा और आत्मा में आप समृद्ध नहीं है, आत्मा में आप पक्के नहीं हैं, इसलिए कोई भी आपको बेवकूफ बनाता है। फिर आप दोष लगाते हैं, अरे मैं चार साल से चर्च जा रहा हूं, इतने दिनों से चर्च जा रहा हूं, मेरा कुछ नहीं हो रहा है। आप शारीरिक रूप में जा रहे हैं, आ रहे हैं, आप आत्मिक जीवन जी नहीं रहे, आप वचनों पे चल ही नहीं रहे। इसलिए शरीर, इसलिए शैतान आपको आसानी से बेवकूफ बनाता है। कभी काम मिलता है, कभी काम नहीं मिलता है। Praise the Lord, hallelujah.
Praise the Lord. Hallelujah.
इसलिए हमें आत्मिक जीवन के साथ, जो कि हमारी, हमारा है, मसीहों का जीवन आत्मिक ही है।
Yes.
कितने लोग यहाँ मसीह हैं? हालेलुया। अगर आप मसीह हैं तो आपका जीवन आत्मिक ही होना चाहिए। अगर आप शारीरिक जीवन जी रहे हैं, इसका मतलब आप मसीह नहीं है। नहीं आप मसीह। अपने आप को जांचिए आज कि मैं मसीह हूं, क्या मैं आत्मिक जीवन जी रहा हूं? हालेलुया। अगर आप आत्मिक जीवन जी रहे हैं तो आप परमेश्वर के साथ हैं। Hallelujah, praise the Lord.
Hallelujah.
इफिसियो, इफिशियन निकालिए एक चार का, बाईस से पच्चीस, इफिसियों चार का बाईस से पच्चीस।
कि तुम पीछे चाल चल, पिछले चाल चलन के
इसीलिए Bible कहती है, देखिए अगर आपको आत्मिक जीवन जीना है आप और आपको शरीर का जीवन नहीं जीना है, तो क्या कहती है कि तुम
कि तुम पिछले चाल चलन के पुराने मनुष्यत्व को, जो भरमाने वाली अभिलाषाओं के अनुसार भ्रष्ट होता जाता है, उतार डालो।
उतार डालो। उन अभिलाषाओं के द्वारा उस मनुष्यत्व को उतार डालो। वो आपको उतारना है। परमेश्वर ने आपकी आत्मा को जिंदा कर दिया है, अभी आपको उतारना है वो जीवन जो आपको नष्ट कर रहा है,
Yes, amen.
जो रोज पर रोज आपको दुर्बल कमजोर बना रहा है। अगला,
और अपने मन के आत्मिक स्वभाव में नए बनते जाओ।
और अपने मन के आत्मिक स्वभाव में नए बनते जाओ, शारीरिक स्वभाव में नहीं, आत्मिक स्वभाव में नए बनो, बनते जाओ।
हालेलुया।
ये रोज की प्रैक्टिस है, बनते जाओ। रोज हमें उसका, उसकी प्रैक्टिस करनी है। आत्मिक स्वभाव हमारे अंदर आए, इसकी हमें रोज प्रैक्टिस करनी है। जब बच्चा आपका चलने लगता है, सात आठ महीने का होता है, प्रेज the Lord, और जिस दिन उसने पहला कदम उठाया, आप क्या करते हो? फिर आप नहीं चाहते वो बैठे, फिर सारी चीजें हटा देते हो आप, उसके पास बैठ जाते हो, बच्चा चलो चलो आओ चलो चलो, देखते हो गिरे नहीं, बस चले चले। एक महीने में एक बार करते हो? नहीं, रोज करते हो, ताकि आपका बच्चा चलने लगे। हालेलुया।
हालेलुया।
प्रभु करता क्या ये? प्रभु ने तो आपका बच्चा दे दिया, अभी आप उसमें ताकत भर रहे हैं, रोज आप बता रहे हैं कैसे चलना है आपको। प्रभु ने आपको वचन दे दिया, अभी कैसे चलना है वो आप पर डिपेंड करता है।
यस। हालेलुया।
आप जान गई हैं दुष्टात्मा क्या है। अभी अपने दरवाजे को आपको दुष्टात्मा के लिए नहीं खोलना है, ये आपका काम है, ये आपका काम है। हालेलुया। आगे,
और नए मनुष्यत्व को पहन लो, जो परमेश्वर के अनुरूप सत्य की धार्मिकता और पवित्रता में सूझा गया है।
हालेलुया। और नए मनुष्य को पहन लो जो परमेश्वर के अनुसार सत्य की धार्मिकता और पवित्रता में सजा गया है। सत्य की धार्मिकता के अनुसार जो सजा गया है उस मनुष्यत्व को पहनो, क्योंकि वही हमारा है,
यस। आमीन।
वही हमारा है। उसके गुण क्या है?
सत्य की
सत्य की धार्मिकता, पवित्रता।
पच्चीसवां देखिए।
इस कारण झूठ बोलना छोड़कर
हाँ, अब ये मनुष्य तो आपको कैसे पहनना है, ये सत्य का मनुष्य तो कैसे पहनना है, उसकी धार्मिकता कैसे पहननी है, सुनिए।
सत्य। इस कारण झूठ बोलना छोड़कर
हाँ, झूठ बोलना छोड़कर
हर एक अपने पड़ोसी से सच बोले,
हर एक अपने पड़ोसी से सच बोले। क्यों बोले? सुनिए।
क्योंकि हम आपस में एक दूसरे के अंग हैं।
हेलो, प्रेज द लॉर्ड। यीशु कहता है अपने समान अपने पड़ोसी से प्रेम करो। क्या कहता है कि वो जो पड़ोसी है वो आपका अंग है।
Yes.
आप अपने अंग से झूठ बोलेंगे? आप अपने अंग से झूठ बोलेंगे? पूरे शरीर को आपने साबुन पहना के साबुन से नहला दिया, ये हाथ रह गया, क्या बोलेंगे? बेटे आज साहब पानी नहीं आया बेटा, कल नहाएँगे, ऐसा बोलेंगे? हेलो, इस हाथ को जिसमें पानी नहीं डाला आपने, आप बोलेंगे यार सॉरी यार आज पानी नहीं आया, साबुन भी थोड़ा था, तो आज तुझे मैं कल नहलाऊँगा। अब आपका पड़ोसी आपका अंग है। Praise the Lord. यही तो आत्मिक जीवन है।
Yes.
जब आप आत्मिक जीवन जिएँगे, अपने पड़ोसी को बताएँगे आपके आत्मिक स्वभाव, आपका आत्मिक व्यवहार, आपका पड़ोसी जानेगा कि आप उसके अंग हैं। मेरे बहन, यीशु को पाना इतना आसान नहीं है, उसकी तरह चलना आसान नहीं है। अगर धरती पर आपको सुख से रहना है, अगर धरती पर आपको आत्मिक जीवन जीना है, तो आप अपने इस व्यवहार को मानना ही पड़ेगा। ये पहली बार पता लगा ना आज, इससे पहले पता था कि आपका पड़ोसी आपका अंग है? बोलिए मेरा पड़ोसी, जोर से बोलिए, मेरा पड़ोसी मेरा अंग है। इसलिए घर वाला पड़ोसी नहीं, बाहर भी, यहां जो आपको कुर्सी के पास बैठा वो भी आपका अंग है। इसलिए कोई भाई बहन अगर ऊँचा बोल दे तो आपका अंग है वो। नाराज मत होइए, चर्च छोड़ के मत जाइए, वो आपका अंग है। पास्टर आपका अंग है।
Hallelujah.
Hallelujah,
Hallelujah.
Praise the Lord. परमेश्वर हमेशा चाहते थे यीशु मसीह कि मैं अपने बच्चों को आत्मिक जीवन में रहना सिखाऊं। मैं अंतिम एक स्टोरी बताऊँगा, अ, मार्था, लाजर और, अ, मरियम की, उसके बाद हम इसको बंद करेंगे। दो तीन वचन है, ध्यान से सुनिए इसको कि हमें आत्मिक रूप में किस तरीके से जीना है और यीशु मसीह अपने चेलों को कैसे सिखाता है। हालेलुया। यूहन्ना ग्यारह यूहन्ना 11 में एक ऐसी कथा है कि मार्था मरियम दो बहन थी, उनका भाई लाजर था, वो बहुत बीमार था और यीशु मसीह का दोस्त था। और ये मार्था मरियम यीशु मसीह को जानते थे और इनका जो संबंध था एक पारिवारिक रिश्ता था इनके बीच में। हालेलुया, बहुत अच्छा संबंध था। यीशु मसीह बाहर थे। Hallelujah, praise the Lord. यीशु मसीह दो किलोमीटर, तीन, तीन किलोमीटर दूर, दूरी पर थे अपने चेलों के साथ। वहां पर मार्था मरियम ने संदेश भेजा यीशु मसीह को कि तुम्हारा जो दोस्त है लाजर, वो बहुत बीमार है, मरने पर है, तुम जल्दी आओ। यीशु मसीह ने संदेश वाहक से कहा कि मैं जल्दी आऊंगा। Praise the Lord. उसने कहा कि मैं दो दिन के बाद आऊंगा। हालेलुया। लेकिन उसने अपने चेलों से कहा कि ये जो लाजर की बीमारी है परमेश्वर की महिमा के लिए है। हालेलुया। अब देखिए आप, परमेश्वर यीशु मसीह कैसे जीवन को जीते हैं, कैसे वो इस धरती पर परमेश्वर के आदेशानुसार, परमेश्वर की कृपानुसार, परमेश्वर के वचन को लेकर आते हैं। हालेलुया। परमेश्वर की योजना को समझना बहुत जरूरी है और परमेश्वर की योजना को वही समझता है जो आत्मिक जीवन जीता है। Praise the Lord. तो उन्होंने चेलों से कहा कि चलो दो दिन रुकने के बाद हम चलेंगे। चौथा दिन आया और यीशु मसीह ने कहा अपने चेलों से कि चलो हम लोग बैतनिया गांव में जाएंगे जो यरूशलेम के पास है, वहां से लाजर से मिलेंगे और जो लाजर अभी सो रहा है। तो चेलों ने कहा कि अभी तो आपको मारने की दशा हो रही थी वहां पर। अगर यूहन्ना 8:58 में देखेंगे तो जो फारसी थे वो यीशु मसीह को मारने के लिए निकले। क्यों? क्योंकि फारसियों ने पूछा कि यीशु मसीह तो कौन है? और यीशु मसीह ने बताया, ये पूरी कहानी है, आप उसको पढ़िएगा। तो यीशु मसीह ने बताया कि इब्राहिम से पहले मैं हूं। हालेलुया। उस वचन में बताया कि मैं ही हूं जो इब्राहिम से पहले था और मैं ही हूं जो आज है। हालेलुया, मैं ही परमेश्वर हूं। इस वचन में परमे-, यीशु मसीह बताता है। तो ये वचन सुनने के बाद जो फारसी हैं वो यीशु मसीह को मारने के लिए निकले, लेकिन यीशु मसीह वहां से निकल गए। तो वो ये, ये, ये घटना कहाँ हुई? बैतनिया में। बैतनिया में हुई, यहूदिया के पास, अपना, आपके यरूशलेम के पास। तो चेलों ने कहा कि तुझे मारेंगे। Praise the Lord. अब आप देखिए यहां पर परमेश्वर जो यीशु मसीह है वो आत्मिक रूप में जवाब दे रहे हैं और जो चेले हैं वो समझ नहीं पा रहे हैं। ग्यारह का आठ से पंद्रह।
चेलों ने उससे कहा, हे रबी, अभी तो यहूदी तुझ पर पथराव करने, करना चाहते हैं, चाहते थे, और क्या तू फिर भी वही जाता है?
हाँ हाँ, नवा।
यीशु ने उत्तर दिया, क्या दिन के बारह घंटे नहीं होते? यदि कोई दिन में चले तो ठोकर नहीं खाता, क्योंकि इस जगत का उजाला देखता है।
Praise the Lord. 2018 साल पहले घड़ी नहीं हुआ करती थी।
इसलिए दिन को 12 घंटे का नाप दिया गया था। जो दिन है वो 12 घंटे का और जो रात है वो 12 घंटे की। उसको ऐसा नाप गया था क्योंकि उस समय घड़ी नहीं हुआ करती थी। Praise the Lord. तो यीशु मसीह ने कहा, और यहाँ पर अगर आत्मिक रूप में हम देखेंगे तो यह वचन कहता है कि जब तक यीशु मसीह आपके साथ है तब तक आप उस प्रकाश के साथ चल रहे हैं। हालेलुया।
आमीन, आमीन।
और जो दिन के काम हैं, जब आप मसीह हैं, जो आपके दिन के काम हैं वो आपको दिए गए हैं, तो आपको दिन में ही पूरे करने हैं। Praise the Lord. अगर वचन पढ़ेंगे तो यहाँ पर जानेंगे कि यीशु मसीह के पास अभी 2-3 घंटे और थे। अगर 12 घंटे खत्म हो रहे हैं, यानी कि उनका समय खत्म हो रहा है, रात्रि आ रही है, अंधकार आ रहा है, तो उनका जीवन खत्म हो रहा है, लेकिन उस खत्म होने से पहले 2-3 घंटे उनके पास हैं। इसलिए यीशु मसीह कहता है कि दिन का काम मुझे दिन में ही पूरा करना है। Praise the Lord. लेकिन चेले इस बात को समझ नहीं पाए। दसवां
परंतु यदि कोई रात में चले तो ठोकर खाता है, क्योंकि उसमें प्रकाश नहीं।
वचन कहता है कि जो रात को चलेगा, अंधकार में चलेगा, वो ठोकर खाएगा। लेकिन हमारे पास कौन है? यीशु मसीह। यीशु मसीह कौन है? ज्योति है। हालेलुया।
यस।
अगर हम उसके अनुसार चलेंगे, अगर हम उसके साथ चलेंगे तो हम कभी भी ठोकर नहीं खाएंगे। पहले हालेलुया। यूहन्ना 12 का 35 पढ़िए जल्दी से। यूहन्ना, यूहन्ना का 12 का 35। अगर हम यीशु मसीह को ज्योति मानकर अपने जीवन में रखेंगे तो हम कभी ठोकर नहीं खाएंगे, अंधकार हमें ठोकर नहीं दे सकता है। हालेलुया।
यीशु, यीशु ने उनसे कहा, ज्योति अब थोड़ी देर तक तुम्हारे बीच में है।
हाँ हाँ, ज्योति अब थोड़ी देर के, थोड़ी देर तक तुम्हारे बीच में है।
जब तक जब तक ज्योति तुम्हारे साथ है तब तक चले चलो,
जब तक ज्योति तुम्हारे साथ है तब तक चले चलो।
ऐसा न हो कि अंधकार तुम्हें आ घेरे।
हाँ हाँ,
जो अंधकार में चलता है वह नहीं जानता कि किधर जाता है।
हालेलुया। जो अंधकार में चलता है वो नहीं जानता कि किधर जा रहा है, क्योंकि अंधकार में चलने वाला भरमाया जाता है, अंधकार में चलने वाला परखा जाता है, <clears throat> लेकिन ज्योति में चलने वाला परखा नहीं जाता। इसलिए वो कहता है कि मैं थोड़ी देर के लिए हूं यहां पर, इन 12 घंटों में से 3 घंटे मेरे पास हैं, मेरे पीछे चलो। जब तक तुम मेरे पीछे चलोगे तब तक तुम ज्योति में रहोगे, फिर अंधकार आएगा और तुम अंधकार में नहीं चल सकते। हालेलुया। ये सारी चीजें आत्मिक रूप में यीशु मसीह अपने चेलों को समझा रहा है। आगे यूहन्ना 11 का 11।
उसने ये बातें कही और इसके बाद उसने उनसे कहने लगा, हमारा मित्र लाजर सो गया है, पर
अब ये बातें कहने के बाद यीशु मसीह ने अपने चेलों से क्या कहा कि हमारा मित्र जो लाजर है वो सो गया है,
परंतु मैं उसे जगाने जाता हूँ।
परंतु मैं उसे जगाने जा रहा हूं। ये आत्मिक रूप में परमेश्वर बात कर रहा है यीशु मसीह, लेकिन चेले नहीं समझ रहे। चेले उस सोने को समझ नहीं रहे, क्योंकि Bible की भाषा में सोने का मतलब है कि वो मर गया है। Praise the Lord. देखिए, आत्मिक जन परमेश्वर की बातों को समझेगा, यानी कि यीशु मसीह उसके मरने का इंतजार कर रहा था कि वो मरेगा तब मैं जाऊंगा। हेलो, मार्था मरियम क्या चाहते थे कि उसका भाई जिंदा हो, लेकिन यीशु मसीह क्या चाहता था कि वो मरकर जिंदा हो।
Amen.
हेलो, आप लोग समझते नहीं है,
Hallelujah. Yes, yes.
आप मरकर जिंदा हुए हैं। आप नहीं जानते कि आप कौन हैं।
Yes.
मरकर जिंदा हुए हैं आप। यीशु मसीह चाहता था कि लाजर मरकर जिंदा हो, इसलिए उसने बताया, इसलिए वो मरने का इंतजार कर रहा था। आगे बारहवां, तब हाँ,
तब चे, तब चेलों ने उससे कहा, हे प्रभु, यदि वह सो गया है तो स्वस्थ हो गया, हो जाएगा।
प्रेज़ the Lord. वो सोने का मतलब नहीं, अगर वो नींद में है, सो रहा है तो बच जाएगा, अभी क्या जाना वहां पर। आगे जल्दी पढ़ो।
यीशु ने तो उसकी मृत्यु के विषय में कहा था,
यीशु ने तो उसकी मृत्यु के विषय में कहा था,
परंतु वे समझने की समझे कि उसने नींद से सो जाने के विषय में कहा।
परंतु वे समझे कि उसने नींद से सो जाने के विषय में कहा। अगला चौदहवां,
तब यीशु ने उनसे साफ साफ कह दिया, लाजर मर गया है।
तब यीशु ने उन्हें साफ साफ समझाया कि लाजर मर गया है। वो आत्मिक भाषा नहीं समझ रहे। देखिए, चेलों को समझाने के लिए एक बार यीशु मसीह आत्मिक रूप में बोलता है, उसके बाद शारीरिक रूप में बोलता है। आप कितना दृष्टांत पढ़ लीजिए। आप चेलों को सिखाने के लिए, आत्मिक भाषा सिखाने के लिए पहले वो आत्मिक रूप में बोलता है, फिर उसको क्लियर करके शारीरिक रूप में बोलता है, ताकि आप समझें कि मैंने क्या कहा है। इसी तरह इसी हमें परमेश्वर को जानने के लिए उस आत्मिक अपनी आंखों को खोलना है। इसलिए पौलुस कहता है, मैं प्रार्थना करता हूं कि मेरे मन की आंखों को ज्योतिर्मय कर, ताकि मैं तेरी बुलाहट की आशा को जान सकूं, तेरे मन में क्या है मैं जान सकूं।
Yes.
इसीलिए वो कहता है कि आत्मा की, आत्मा की शुद्धता, आत्मा का सामर्थ्य बहुत जरूरी है।
Yes.
इफिसियों 3:17-18 कि मैं प्रार्थना करता हूं कि तू अपनी महिमा के धन के अनुसार अपनी आत्मा के द्वारा मेरे मन को, मेरे मन
कि वह अपनी महिमा के धन के अनुसार तुम्हें यह दान दे कि तुम उसके आत्मा से अपनी भीतरी मनुष्यत्व में सामर्थ पाकर बलवंत हो होते जाओ।
उसकी आत्मा के द्वारा, परमेश्वर हम तेरी आत्मा के द्वारा अपने अंदरूनी मनुष्यत्व को बलवंत कर लें, तभी हम आत्मिक जीवन जी पाएंगे, तभी हम, हम, हमें कोई परखेगा नहीं।
Yes, yes, amen.
Praise the Lord. जब तक हम शरीर में जिएंगे हमें कोई भी परखेगा। शैतान हमें आसानी से बेवकूफ बनाएगा, हमें लालच देगा।
हम झूठ बोलेंगे, आराम से हम परखे जाएँगे। लेकिन कहता है पौलुस, प्रार्थना कर कि वो अपनी महिमा के धन के अनुसार हमारे अंदरूनी मनुष्यत्व को बलवंत कर दे।
Yes, yes, प्रभु।
बलवंत करो अपने अंदरूनी मनुष्यत्व को। उसके लिए हमें संसार से अलग होना पड़ेगा, झूठ से अलग होना पड़ेगा, पाप से अलग होना पड़ेगा, लालच से अलग होना पड़ेगा, अपने पड़ोसी को अपना अंग समझना पड़ेगा।
यस।
तब हम उस आत्मिक सामर्थ्य को पा पाएँगे, तब हमें कोई नहीं परखेगा। हालेलुया। हाँ, यूहन्ना ग्यारह,
और मैं, और मैं तुम्हारे कारण आनंदित हूँ कि मैं वहाँ न था, जिससे तुम विश्वास करो।
यीशु मसीह क्या कहता है अपने चेलों से कि लाजर मर गया है, लेकिन मैं आनंदित हूँ।
यस।
हेलो, आप समझ रहे हैं?
Amen. Hallelujah.
हे मेरे बच्चों, मैं आनंदित हूँ कि लाजर मर गया है और मैं वहाँ पर नहीं था, तुम्हारे साथ यहाँ पर हूँ, क्योंकि तुम तो शरीर में हो, तुम तो शरीर से मुझे देखते हो, तुम तो शरीर से मुझे नापते हो, शरीर से मेरे साथ हो।
Yes, amen.
इसलिए तुम, अगर मैं वहाँ होता और लाजर को जिंदा करता तो तुम समझ नहीं पाते, इसलिए मैं तुम्हारे कारण यहाँ हूँ, क्योंकि अब जब उस लाजर को मैं तुम्हारे सामने जिंदा करूँगा तब तुम जानोगे, तब तुम उस आत्मिक सामर्थ्य को समझोगे।
Yes.
Hello, praise the Lord. तब तुम समझोगे। अभी तुम नहीं समझ रहे हो, अभी तुम्हें पता ही नहीं कि सोने का मतलब क्या होता है, अभी तुम्हें पता ही नहीं कि दिन बारह घंटे के दिन में जो रोशनी है, जो ज्योति है, उसका मतलब क्या होता है। अभी तुम्हें अंधकार के बारे में नहीं पता है। तुम अंधकार से आए तो हो, लेकिन अंधकार को जाना नहीं है तुमने, इसलिए तुम अभी भी तुम्हें अंधकार प्यारा लगता है। जिस दिन तुम अंधकार को जान लोगे, जिस दिन तुम ज्योति को जान लोगे, अंधकार से घृणा करोगे,
Yes.
अंधकार के लिए नहीं जियोगे। चाहे कुछ भी हो जाए, मैं मर जाऊँ लेकिन मुझे अंधकार में नहीं जाना है, क्योंकि मैं अंधकार से आया हूँ।
Amen. Amen.
Praise the Lord. यूहन्ना ग्यारह बीस से अट्ठाईस। अब देखिए मार्था, मार्था और मरियम, अगर लूका में हम पढ़ेंगे हम जानेंगे, लूका दस अड़तीस से बयालीस के बीच में आप खोलिएगा नहीं, इसको पढ़िएगा, आप जानिएगा कि मार्था, मार्था और मरियम ने अपने घर में यीशु मसीह को बुलाया और मार्था काम कर रही है और मरियम उसके कदमों में बैठ गई।
तब माता Amen.
Martha कहती है, हे यीशु, ये मरियम को देख तू क्या कर रहा है, मैं सारे काम कर रही हूँ और मरियम बैठी हुई है। क्या कहा यीशु मसीह ने?
उत्तम भाव।
इसने सही काम चुन लिया है।
Yes.
तू फिजूल में अपना समय नष्ट कर रही है। मरियम ने सही काम चुन लिया है क्योंकि वो मेरे वचन सुन रही है, वो मेरे करीब है। Praise the Lord. वही मार्था और मरियम, जब उन्होंने सुना यीशु आया है तो मार्था मिलने के लिए आई। आइए देखिए क्या कहती है।
जब मार्था ने यीशु के आने का समाचार सुना तो उसे भेंट करने को गई, परंतु मरियम घर बे, घर में बैठी रही।
हाँ, प्रेज द लॉर्ड। सुनिए आप, वो मरियम जिसने जटाधारी, अ, इत्र डाला था, अपने बालों से उनके पैरों को छुआ था, पोंछा था। हम जब शरीर में सेवा करते हैं ना मेरी बहन, तो हम आसानी से उसको भूल जाते हैं, हमारे लिए कोई वैल्यू नहीं होती। मरियम ने शरीर से सेवा की थी, घर में बैठी हुई है वो, यीशु आया है, मार्था गई मिलने के लिए, मरियम घर में बैठी है। आगे,
मार्था ने यीशु से कहा, हे प्रभु, यदि तू यहाँ होता तो मेरा भाई कदापि न मरता।
आमीन,
और अब, अब भी मैं जानती हूँ कि जो कुछ तू परमेश्वर से मांगेगा परमेश्वर तुझे देगा।
प्रेज द लॉर्ड। अब यहां पर बता रही है मार्था कि तू अगर पहले आया होता, लाजर के मरने से पहले, तो वो जिंदा होता। मार्था भूल गई कि वो परमेश्वर है, वो दूरी का प्रभु है, वो यहां से बोलेगा तो आशीष मिलेगा।
Yes. Amen. Lord.
हालेलुया।
Hallelujah.
मार्था भूल गई कि यीशु मसीह ने सूबेदार के दास को बोलकर चंगा किया था।
Amen, amen, amen.
वो कहते तू यहां होता तो चंगा होता। अरे वो प्रभु है, उसको चंगा करने के लिए आने की जरूरत नहीं है, उसको चंगा करने के लिए बोलने की जरूरत है।
Yes.
Praise the Lord. आप आत्मिक तरीके से परमेश्वर के संग संबंध बनाइए। जिस दिन आपका संबंध आत्मिक क्षेत्र में, आत्मिक रूप में परमेश्वर से बन गया, वो स्वर्ग में क्या सोचेगा आपको धरती पर पता चलेगा। अगर आप लोग आत्मिक क्षेत्र में, आत्मिक रूप में धरती पर रहेंगे और परमेश्वर से संबंध बनाएँगे, तो परमेश्वर स्वर्ग में जो सोचेगा वो आपको धरती पर पता चलेगा। आत्मिक जीवन, हम आत्मा ही हैं। अभी आत्मा निकल जाए ना, कोई आपका नाम भी नहीं लेगा, बोलेंगे लाश है, लाश को उठाओ, चलो बदबू आ रही है, उठाओ जल्दी उठाओ। हालेलुया। अगला,
यीशु ने उससे कहा, तेरा भाई फिर जी उठेगा।
हाँ,
माता ने, मार्था ने उससे कहा, मैं जानती हूँ कि अंतिम दिन में पुनरुत्थान के समय वह जी उठेगा।
प्रेज़ द लॉर्ड। मार्था कह रही है कि, कि यीशु मसीह कह रहा है तेरा भाई जब भी जी उठेगा। वो कहती है हाँ पुनरुत्थान के दिन उठेगा। हे बहन, जब तक आप यीशु को नहीं समझेंगे मेरे भाई, आप उस जीवन को नहीं पा पाएंगे जो बहुतायत से आपको मिला है। परमेश्वर ने बहुतायत का जीवन आपको दिया है।
Yes, amen.
आप शरीर के रूप में चर्च में आते हैं, आप शरीर के रूप में परमेश्वर को चाहते हैं, और शरीर के रूप में आप कोई किसी की बात इधर सुनी, उधर सुनी, इधर सुनी और निकल कर चले गए, क्योंकि आप शरीर में जिंदगी गुजार रहे थे, आप आत्मा में थे ही नहीं, इसलिए आपके पड़ोस की बात आपको बुरी लग गई, चले गए, नहीं जाऊंगे चर्च, नहीं रहूंगा चर्च। अरे भैया, शैतान की बात मत मानो, क्योंकि नुकसान आप ही का है,
Yes.
किसी का नहीं है। उसके आत्मिक जीवन को अपनाओ। जिस दिन आत्मिक क्षेत्र में, आत्मिक रूप में आप जीवन जिएंगे ना, आपको किसी की बात बुरी नहीं लगेगी, किसी की बात बुरी नहीं लगेगी।
Amen.
आपके लिए आपकी नौकरी खो गई, कोई बात नहीं, परमेश्वर देगा।
Amen.
आपका एक भाई आपको छोड़ के चला गया, कोई बात नहीं, प्रभु से आशीष दे। आपकी शांति नहीं खोई, क्यों? आपका आत्मिक जीवन है, आप इन चीजों के लिए है ही नहीं।
Yes.
Praise the Lord.
Praise the Lord.
कई कलीसिया चलते हैं, वहां पर आत्माएं, आत्माओं को, आदमियों को बुलाया जाता है दान दशांश के लिए। नहीं, जिस दिन आप इनसे ऊपर चले जाएंगे और आत्मा में जिएंगे, आपको इनकी वैल्यू नहीं होगी। लेकिन हां, आपकी सेवा में पवित्रता होगी, समर्पण होगा, क्योंकि आप समझ चुके हैं उस आत्मिक जीवन को।
Yes.
Praise the Lord. आगे
यीशु ने उससे कहा, पुन-
यीशु ने कहा, अरे मार्था, पुनरुत्थान और जीवन मैं ही हूं।
Amen.
तो क्या बात कर रही है, पुनरुत्थान में वो जिएगा? तूने मुझे पहचाना ही नहीं। पुनरुत्थान और जीवन मैं हूं, जो मुझ पर विश्वास करेगा वो फिर जी उठेगा।
Yes, yes.
Hallelujah.
Hallelujah.
जो कोई मुझ पर विश्वास करता है, यदि मर भी जाए तो भी जिएगा।
Yes.
Hello, Praise the Lord.
Hallelujah. Praise the Lord.
यीशु ही पुनरुत्थान है, यीशु ही जीवन है मेरी बहन। अगर आप विश्वास करेंगी, आप मर के भी जिंदा हो सकती हैं।
Hallelujah.
आपकी आत्मा में आप जिंदगी, जीवन अनंत काल का पा सकती हैं।
Yes.
आगे,
और जो कोई जीवित है और मुझ पर विश्वास करता है वह अनंत काल तक न मरेगा।
Praise the Lord. जो कोई जीवित है और मुझ पर विश्वास करता है वो अनंत काल तक नहीं मरेगा। हालेलुया।
क्या तू इस बात पर विश्वास करती है?
क्या तू इस बात पर विश्वास करती है?
उसने उससे कहा, हाँ हे प्रभु, मैं विश्वास करती हूँ कि परमेश्वर का पुत्र मसीह जो जगत में आने वाला था वह तू ही है।
हेलो, Praise the Lord.
मार्था जानती है कि वो परमेश्वर का पुत्र है जो जगत में आने वाला था। वो कहती है मैं विश्वास करती हूं, फिर भी उसका इंतजार नहीं किया। हालेलुया।
हालेलुया।
इसलिए बहुत जरूरी है मेरे भाई कि हम वचनों को समझें, वचनों के द्वारा जीवन को बिताएं।
Yes, yes.
शैतान बड़ी आसानी से हमको बेवकूफ बनाता है। हम समझते हैं कि हमें Bible आती है, हम समझते हैं कि हमने वचन समझ लिए हैं। आप अगर मार्था का वचन पढ़ेंगे तो हाँ मैं जानती हूं तू ही है, लेकिन विश्वास क्यों नहीं किया फिर? भाई की लाश को कब्र में क्यों डाल दिया? अगर तू जानती है कि यीशु ही पुनरुत्थान है, यीशु ही जीवन है, क्योंकि आपने शरीर से विश्वास किया है, आत्मिक रूप से नहीं विश्वास किया आपने। आत्मिक रूप में अगर आप विश्वास करेंगे मेरे भाई, आप रोएंगे नहीं। मार्था और मरियम लाजर को गाड़ने के बाद क्या कर रहे थे? रो रहे थे, शोकित थे। हालेलुया। आगे,
यह कहकर वह चली गई और अपनी बहन, अ, बहन मरियम को बुलाकर चुपके से कहा, गुरु यही है और तुझे बुलाता है।
प्रेज़ the Lord. क्या यीशु मसीह ने मरियम को बुलाया? बुलाया?
नहीं।
वो मरियम से कह रही है आप शरीर में हैं। जब आप शरीर में यीशु मसीह को चाहेंगे, जब आप शरीर के रूप में परमेश्वर के वचन को समझने की कोशिश करेंगे, तो झूठ बोलना आपके लिए कोई मायने नहीं रखेगा। मार्था जाती झूठ बोलती है कि प्रभु तुझे बुला रहा है। यीशु ने बुलाया उसको? आसानी से झूठ बोलना हमारे लिए बड़ा बहुत ही आराम आसान का काम है। झूठ बोलना कोई पाप नहीं है, और झूठ बोलना ही पाप है प्रभु के लिए। हालेलुया। अभी 32 निकाली, 32 तो 35।
जब मरियम वहां पहुंची जहां ये-, यीशु था, तो उसे देखते ही उसके पाँव पर गिर, गिर पड़ी और कहा, हे प्रभु, यदि तू यहाँ होता तो मेरा भाई न मरता।
हाँ हाँ हाँ, प्रेज़ द लॉर्ड। यीशु के पैरों पर पड़कर यीशु मसीह पर दोष लगा रही है वो कि तू अगर यहां होता तो वो नहीं मरता, तेरी वजह से मरा है। हेलो, प्रेज़ द लॉर्ड।
कई मसीह आते हैं और रोते हैं, प्रार्थना करवाते हैं कि यीशु हमने जब से तुझे पाया हम बर्बाद हो गए, हमारे परिवार वाले हमें छोड़ के चले गए, हमारा धंधा खत्म हो गया है, हमें सर्विस नहीं मिल रही है, घर में हमारा स्थान नहीं है, हमें तूने बर्बाद कर दिया है। क्योंकि वो यीशु को समझे ही नहीं कभी। वो यीशु को पैसे के लिए आए थे पूछने के लिए, वो आत्मिक चीज को पाना नहीं चाहते थे, वो स्वर्ग पाने के लिए नहीं आए थे। हेलो, इसलिए वो कहती है कि तू अगर ये होता तो वो मेरा भाई नहीं मरता। अगला,
जब यीशु ने उसको और उन यहूदियों को जो उसके साथ आए थे रोते हुए देखा तो आत्मा में बहुत ही उदास और व्याकुल हुआ और कहा, तुमने उसे कहाँ रखा है?
अब यीशु मसीह देख रहा है कि सब लोग रो रहे हैं लेकिन लाश है ही नहीं। तो यीशु ने पूछा तूने कहां रखा है उसे भाई? अगला,
उन्होंने उससे कहा, हे प्रभु, चलकर देख ले।
आगे यीशु रोया।
यीशु रोया।
हालेलुया। क्यों रोया यीशु? यीशु रोया। ये दूसरी बार है जो यीशु मसीह रोया। क्यों रोया? तू कहती है मार्था की पुनरुत्थान और जीवन मैं हूं। तू कहती है कि मैं परमेश्वर का पुत्र हूं। तू कहती है कि मैं जिंदा कर सकता हूं। मैं अगर यहां होता तो जिंदा होता, फिर भी तेरा विश्वास क्यों नहीं किया? हेलो, मार्था और मरियम ने जब संदेशवाहक को भेजा था और संदेशवाहक ने आके क्या बताया था कि हमने यीशु मसीह को बता चुके हैं, हम यीशु मसीह को बता चुके हैं कि लाजर बीमार है। यानी कि इनको पता था कि यीशु तक वो संदेश पहुंच चुका है। Praise the Lord. मेरे भाई, यीशु रोया क्योंकि जब आप विश्वास के द्वारा काम नहीं करते हैं, जब आप विश्वास के द्वारा अपने जीवन को नहीं जीते हैं, जब आप विश्वास के द्वारा प्रभु को प्रभु नहीं मानते हैं, और जब आपके जीवन में काम नहीं होता है तो यीशु रोता है। यीशु रोता है, तेरा विश्वास कहां गया? वो कहता है अगर तेरा विश्वास है और तू इस पत्थर को बोलेगा तो वो समुद्र में जा पड़ेगा। कोई विश्वास नहीं करता। वचन सबको अच्छा लगता है, हाँ क्या वचन है, कोई बोलने की कोशिश नहीं करता, कोई नहीं समझता उस आत्मिक चीज को।
विश्वास क्या है? आशा की वस्तुओं का निश्चय और अनदेखी वस्तुओं का प्रमाण। विश्वास क्या है? जिस चीज का आपने विश्वास किया है उस आशा का आप निश्चय करिए कि वो होगा।
आमीन।
वो विश्वास आपके जीवन में आशा लेकर आता है कि जो मैंने बोला है वो मैं पाऊंगा। अनदेखी वस्तुओं का प्रमाण जिसे आपने नहीं देखा है। आप किसको चाहते हैं अपने जीवन में देखना? आप क्या मांग रहे हैं जो आपने नहीं देखा है? परमेश्वर आपको क्या देख दे रहा है जो आपने नहीं देखा है? आप किसकी आशा करेंगे जो आपने नहीं देखा है? देखी हुई चीज की आशा करते हैं आप? सामने पड़ी हुई चीज की आप आशा करेंगे?
नहीं।
जिसकी आपने, जिसको नहीं देखा है उसकी आप आशा कर रहे हैं। Praise the Lord. यीशु मसीह रोया। मेरे भाई, आज भी जब हम विश्वास से जिंदगी नहीं जीते हैं, जब हम आत्मिक रूप में जीवन नहीं जीते हैं, परमेश्वर कैसे आपके द्वारा काम करेगा? परमेश्वर ने आपको चुन लिया। हम कितने स्वार्थी हैं कि हम चुनने तक बहुत खुश हैं, स्वर्ग जाने तक बहुत खुश हैं, लेकिन उसके लिए काम करने के लिए खुश नहीं है। कितने बड़े हम स्वार्थी हैं, और उसने हमें चुना है अपने लिए। हम चाहते हैं कि हम चुने गए अपने लिए, मेरे परिवार के लिए बस। कितने बड़े स्वार्थी हैं। हमें अगर आत्मिक जीवन जीना है, अगर हमें आत्मिक जीवन जीना है और उसके लिए जीना है, तो हमें उसके अनुसार चलना पड़ेगा। अपने जीवन को उसके अनुसार चलाना पड़ेगा। पहला कुरिन्थियों छह का उन्नीस कहता है कि तुम परमेश्वर का मंदिर हो, पवित्र आत्मा उसमें वास करता है, लेकिन तुम अपने नहीं हो। तुम अपने नहीं हो। हमें उसके लिए जीना है। अगर आप चाहते हैं कि आत्मिक जीवन जिए, कितने लोग चाहते हैं कि आप आत्मिक जीवन जिए? अगर आप चाहते हैं कि आत्मिक जीवन जिए, आपको अपने लिए नहीं जीना है, परमेश्वर के लिए आपको अपना जीवन दे देना है, दे दिया है।
Yes, yes.
उसने आपको चुना ही इसलिए है क्योंकि आप उसके लिए जिए। Praise the Lord. इसलिए वो आत्मिक जीवन जो परमेश्वर ने हमको दिया है और वो चाहता है कि हम उस आत्मिक जीवन के साथ अपनी इस यात्रा को पूरा करें और प्रभु के वचनों को निभाएं।